मेरी पर्सनल एक्स्पियेंस के थूँ मैं एक बाद मोला शाहती हूँ कि कोई भी फेस्पेक हो या मार्केट बेस्ट प्रोडक्ट हो उसे यूज करने से पहले एक बार पेस्टेस डरूर करें क्योंकि हो सकता है आपकी स्किन एलजेटिक हो अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी भी हल्फू लगी है तो लाइक से रहन सब्सक्राइब कर ले मेरी चैनल को इस फेस्पेक को बनाने के लिए बेसन ले दो चमच आप कोई भी ब्रांड का बेसन यूज कर सकते हैं मैं दो चमच टोमेटो का जूस चाहिए और साथ में चाहिए हनी आप वह भी ब्रांड को यह यूज कर सकते हैं मैं डावर की हनी यूज कर रही हूं हनी चाहिए आपको वन चमच दो चमच बेसन पे मैंने एक चमच हनी एट की है दो चमच बेसन के साथ एक चमच हनी मिक्स कर ले साथ में जो टोमेटो जूस निकाले थे उसे भी स्पेक में मिक्स कर ले इस फेस पेक को ना जदा गाड़ा करे और ना ही जदा पतला करे अच्छी तरह मिक्स कर ले अच्छी तरह मिक्स करने के बाद आपकी फेस पेक कुछ इस तरह के लगेगी इस फेस पेक को आप अपने फेस पे गरदन पे और जहां जहां डार के रिया है आप महाँ पर लगा सकते हैं आप नहाने जाने के 10 मिनट पहले इस फेस बेक को यूज करें मैंने इस बेक को अपने हाथों पे लगाया है ति 10 मिनट बाद दिखी ऐसे ड्राइ हो गई है 10 मिनट बाद आप ठंडे पानी से नहा लें आपको खूद चेंजेज देखने को मिलेगा रेगूलर यूज करने पर ट्रस्ट मी ये 100% नेचरल है और इफेक्टिव है आप थाइंक्यू फॉर वाचिंग मा वीडियो